हेलो फ्रेंड, मैं Sanjay Gop स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं ntpc का एग्जाम जो हुआ था फर्स्ट स्टेज उसके बारे में। तो फ्रेंड, ये जो rti reply इसमें हम एक देखेंगे और इसमें जानेंगे कि rrb siliguri में ntpc के कितने कैंडिडेट जो है एग्जाम में सीबीटी वन में अपेयर हुए हैं, ठीक है। ntpc से सीबीटी वन में जो है कितने कैंडिडेट जो है सिलीगुड़ी बोर्ड से जो है वो अपेयर हुए हैं, ताकि इससे आपको जो है कटअप का अंदाज़ा लग जाए। और इसमें मैं एक्सपेक्टेड कटअप तो नहीं बताऊँगा, लेकिन जो है प्रीवियस ईयर कटअप इसमें ज़रूर बताऊंगा और उसके अकॉर्डिंग जो है एक्सपेक्टेड अप बताऊंगा, एक्सपेक्टेड कटअप की कितना इस बार का कटअप जो है सीबीटी वन में जा सकता है, ठीक है। क्योंकि फ्रेंड पिछले बार भी जो है वैकेंसी जितना था सिलीगुड़ी बोर्ड से उसमें जो है वो पंद्रह गुना इसमें लिया गया था, ठीक है। सेकंड स्टेज सीबीटी के लिए, सीबीटी टू के लिए पंद्रह गुना कैंडिडेट को लिया गया। तो पिछले बार फ्रेंड वैकेंसी जो था वो आपका सॉरी जो कितने कैंडिडेट पास किए थे सीबीटी टू के लिए लिया गया था वो था इकतालीस सौ पचासी कैंडिडेट को पिछले बार जो है सीबीटी टू में बुलाया गया था। ये पंद्रह गुना रिजल्ट था, वैकेंसी टेबल के अनुसार पंद्रह गुना रिजल्ट इसमें दिया गया था सीबीटी वन में, ठीक है। तो इस बार भी फ्रेंड जो है पंद्रह गुना रिजल्ट आएगा, तो इसमें जानेंगे कि पिछला कटअप जो है यहाँ से कितना था और अभी कितना कैंडिडेट इसमें अपेयर हुआ है, ठीक है। और एक्सपेक्टेड कटअप भी उसके अनुसार जो है निकाल सकेगा आप लोग भी आसानी से, और मैं भी आपको जो है बताऊंगा। फ्रेंड वीडियो को पूरा देखिएगा। फ्रेंड चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा रेलवे की न्यूज़ पाने के लिए। चलिए फ्रेंड चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए फ्रेंड, इसमें क्वेश्चन था एक जो सिलीगुड़ी बोर्ड में लगाया गया था। तो इसमें फ्रेंड पूछा गया था कि टोटल कितने कैंडिडेट जो है वो एग्जाम में अपियर हुए। तो देखिए इसका रिप्लाई जो आरआरबी ने दिया है rrb siliguri से कि टोटल बत्तीस हज़ार छः सौ सैंतीस candidate, number of candidate appeared in NTPC CBT one, ठीक है, दो हज़ार उन्नीस rrb siliguri two and three not yet decided. तो फ्रेंड इसमें दो और तीन का पूछा गया था कि ग्रुप डी का आपका जो है एग्जाम कब होगा, ठीक है। इसमें मैंने ये भी पूछ लिया था कि ग्रुप डी का जो है वो एग्जाम कब होगा, ताकि जो है क्लियरिटी मिल सके एक ही आरटीआई में। लेकिन इन्होंने जो है वो उसका लिखा है कि not yet decided, अभी डिसाइड नहीं किया गया है कि कब हो सकता है, ठीक है। इसका मतलब फ्रेंड ये जो है सितंबर से प्लस चला जाएगा, मतलब सितंबर, सितंबर या अक्टूबर में जो है वो ग्रुप डी का नोटिस निकल सकता है। एग्जाम में नहीं कहूँगा कि सितंबर अक्टूबर में एग्जाम शुरू होगा, लेकिन हाँ नोटिस जो है सितंबर से अक्टूबर के बीच में वो निकल सकता है, इतना तो कन्फर्म है, ठीक है। एग्जाम अभी नहीं होने वाला, सितंबर में भी नहीं होगा, ना सितंबर में होगा ना अक्टूबर में होगा, ठीक है। तो इसमें देखिए फ्रेंड टोटल कितना कैंडिडेट जो अपेयर हुए एग्जाम में, वो बत्तीस हज़ार छः सौ सैंतीस कैंडिडेट जो है एग्जाम में अपेयर हुए, जो कि इसमें जो फॉर्म अप्लाई करने वाला कैंडिडेट का संख्या था उसका ये कम से कम जो है वो forty percent, sorry fifty percent के लगभग में है ये, ठीक है। क्योंकि यहाँ से जो कैंडिडेट ने अप्लाई किया था सिलीगुड़ी बोर्ड से वो लगभग यहाँ से फ्रेंड सिक्सटी प्लस था, ठीक है, सिक्सटी के प्लस था, मुझे एग्जैक्ट डेट एग्जैक्ट याद नहीं कितना नंबर था, लेकिन साठ हज़ार प्लस कैंडिडेट ने यहाँ से जो है अप्लाई किया था सिलीगुड़ी बोर्ड से, ठीक है। तो फ्रेंड इसमें देखिए जो आपका अपियर हुए एग्जाम वो था बत्तीस हज़ार छः सौ सैंतीस। तो लगभग फ्रेंड मान के चले कि फिफ्टी परसेंट जो है वो कैंडिडेट यहाँ से अप्लाई हुए, अप्लाई किए मतलब अपियर्ड हुए एग्जाम में, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रेंड कटअप जो है यहाँ पे ही थोड़ा सा जो है वो लो हो जाएगा और जितने भी कैंडिडेट ने सीरियसली इस एग्जाम को दिया है सिलीगुड़ी बोर्ड से, तो फ्रेंड उनका सिलेक्शन यहाँ पे जरूर सी बी टी वन में हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे पंद्रह गुना रिजल्ट भी जो है वो होने वाला है, ठीक है। तो कटअप में भी मैं बता देता हूँ कि कितना इसमें रहने वाला है एक्सपेक्टेड, ठीक है, ताकि जो है आप अपना तैयारी को कर सकें। और जितने भी कैंडिडेट यहाँ से एग्जाम दिया फ्रेंड, आप लोग तैयारी को अपना बनाए रखिए, ठीक है। यहाँ से चूँकि आप देख सकते हैं यहाँ पे नंबर कितना जो है घट गया, मान के चलिए कि साठ हज़ार प्लस कैंडिडेट ने दिया था और यहाँ पे बत्तीस हज़ार ही अपीयर हुए एग्जाम में और साठ हज़ार ने फॉर्म भरा था यहाँ से, तो फिफ्टी परसेंट तो यहाँ से ही जो है आपका कटअप जो है वो डिक्रीज हो गया, मतलब कंपटीशन जो है यहाँ से फिफ्टी परसेंट तो यहीं पे ख़त्म हो गया, ठीक है। अगला जिसने बंदा अभी मेहनत करेगा वो तो इसमें आगे जाएगा ही जाएगा, ठीक है। इसमें सी बी टी वन पूरे चांसेस है, आप लोग अगर अच्छे से इसमें मेहनत करें तो आप ज़रूर इसको निकाल लीजिएगा। और फ्रेंड ये मैं वादा करता हूँ कि आपको ज़रूर निकाल लीजिए, अच्छे से इसको तैयारी करते रहिए तो आप इस ज़रूर निकाल लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड इसमें देखते हैं कि वैकेंसी का इस बार टेबल हम लोग देख लेते हैं, इस बार का कितना वैकेंसीज है, ठीक है। तो फ्रेंड इसमें देखिए टोटल जो है इस बार अलग-अलग पोस्ट में वैकेंसी है वो देखिए कितना है। तो इस बार फ्रेंड टोटल जो है वो चार सौ तैंतालीस कैंडिडेट का इसमें वैकेंसी है, ठीक है। तो इसमें भी फ्रेंड जो सी बी टी वन में जो रिजल्ट आएगा, मतलब जो कैंडिडेट को लिया जाएगा वो चार सौ तैंतालीस फोर फोर्टी थ्री का जो है वो पंद्रह गुना इसमें लिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग इसको देख लीजिए कि कितना यहाँ पे कैंडिडेट का सी बी टी वन में यहाँ से रिजल्ट होने वाला है, ठीक है। और वैकेंसी टेबल का एक बार हम लोग फ्रेंड देख लेते हैं कि इस किस पोस्ट में कितना कैंडिडेट का यहाँ से जो है वो पोस्ट निकाला गया, ठीक है। तो देखिए स्टेशन मास्टर का अगर हम लोग बात करें तो एन एफ आर से जो आपका है वो जनरल का यहाँ से बीस का था, ठीक है, लेवल सिक्स में, एससी का सात था, एसटी का चार है, ओबीसी का तेरह है, ईडब्ल्यूएस का छः है। तो टोटल इसमें फ्रेंड स्टेशन मास्टर के लिए पचास, स्टेशन मास्टर के लिए पचास वैकेंसी है, ठीक है। गुड्स गार्ड का अगर बात करें पे लेवल जो इसका सिक्स है, लेवल सॉरी लेवल फाइव जो है इसका, तो इसमें टोटल वैकेंसी इकहत्तर था, ठीक है। सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट का वैकेंसी साठ है, सीनियर कमर्शियल कम क्लर्क का जो है वो एट्टी सेवन यहाँ पे वैकेंसी है इस बार वाले पोस्ट में, ठीक है। और ट्रैफिक असिस्टेंट का फ्रेंड देख लीजिए एट नंबर का जो है पोस्ट हमारा ट्रैफिक असिस्टेंट का, इसका ओनली वन पोस्ट है जो आपका यूआर में है, ठीक है। बात करें अगर कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क का, तो इसमें फ्रेंड टोटल सिक्सटी फोर वैकेंसी है, जिसमें यूआर का छब्बीस है, ओबीसी का दस है, ठीक है। और ये जो है वो एससी और एसटी का यहाँ पे कटअप दिया गया है। और ईडब्ल्यूएस का भी जो है यहाँ पे सॉरी कटअप मैं बोल रहा हूँ, यहाँ पे पोस्ट दिया गया, वैकेंसी दिया गया है, ठीक है। और इसमें फ्रेंड जूनियर क्लर्क का अगर बात करें तो जूनियर क्लर्क में टोटल एट्टी फोर यहाँ पे वैकेंसीज है, चारों यहाँ पे कम्युनिटी को मिला के, ठीक है। बात करेंगे ट्रेन क्लर्क का, ट्रेन क्लर्क का फ्रेंड छब्बीस वैकेंसी यहाँ पे टोटल दिया गया, ठीक है। तो टोटल यहाँ पे बात करें वैकेंसी का फ्रेंड्स, तो ये फोर फोर्टी थ्री यहाँ पे वैकेंसी है टोटल में। और अगर बात करें हम लोग जो जनरल कैंडिडेट का कितना वैकेंसी है, तो फ्रेंड जनरल का वन सेवेंटी एट वैकेंसी है, ओबीसी का सिक्सटी सेवन है, ठीक है, एससी का आपका है थर्टी फोर और एससी का एक सौ एस टी का एक सौ उन्नीस है और ईडब्ल्यूएस का आपका जो है वो कितना है फोर्टी फाइव यहाँ से वैकेंसी है, ठीक है।
तो आप लोग फ्रेंड वैकेंसी को इसको जो है वो देख लिए होंगे। तो चलिए इसको देखते हैं और फ्रेंड आगे जो बताते हैं आपको कि इसमें जो पिछले बार का कितना जो है वो था, पिछले बार यहाँ से कितना जो है टोटल वैकेंसी था फ्रेंड। टोटल जो पिछले बार वैकेंसी था ntpc का वो था आपका अठारह हज़ार दो सौ बावन यहाँ पे वैकेंसी था टोटल में, ठीक है, सभी जोन को मिलाकर, ठीक है। तो फ्रेंड पिछले बार जो आपका कटअप गया था सिलीगुड़ी बोर्ड से, तो सिलीगुड़ी बोर्ड से टोटल यहाँ पे फ्रेंड जो कटअप गया था पिछले बार यूआर का, तो यूआर का कटअप यहाँ पे 67.52 गया था आपका सीबीटी वन में। ये सीबीटी वन का कटअप है, नॉर्मलाइजेशन के बाद का कटअप मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो नॉर्मलाइजेशन पे आपको ध्यान नहीं देना है, आपका नॉर्मलाइजेशन तो ऐसे ही होना ही है, थोड़ा बहुत तो नंबर बढ़ेगा, किसी का जो हो सकता है मार्क्स इसमें घटता नहीं है, बहुत कम चांसेस है कि आपका मार्क्स घटे। तो यूआर का पिछला कटअप कितना था यहाँ से, तो 67.52 था यूआर का। ओबीसी का आपका जो है यहाँ पे कितना था, तो ओबीसी का आपका था 56.26 था ओबीसी का, ठीक है। एससी का आपका कटअप था 54.31 था। वहीं पे एसटी का कटअप आपका सिलीगुड़ी बोर्ड का था आपका 45.9, ठीक है, ये कटअप था। तो देख लीजिए क्या कटअप था। यूआर का आपका 67.5 था, ओबीसी का 56.26 है, एससी का 55 54.31 है और एसटी का आपका 55.9 ये था पिछले बार का 2015 का आपका जो है ntpc का ntpc जो निकाला था, ठीक है, वैकेंसी नोटिफिकेशन, उसका ये कट ऑफ है, सीबीटी वन का कट ऑफ था ये सिलीगुड़ी बोर्ड का, ठीक है। और इसमें फ्रेंड पंद्रह गुना टोटल इसमें रिजल्ट जो है लिया गया था, जिसमें आपका टोटल कैंडिडेट को सीबीटी टू के लिए बुलाया गया था वो कितना था, इकतालीस सौ पचासी। तो टोटल फ्रेंड चार हज़ार एक सौ पचासी कैंडिडेट को सीबीटी टू के लिए बुलाया गया था। तो इस बार भी पंद्रह गुना आपका जो है रिजल्ट आने वाला है वैकेंसी का। तो इस बार वैकेंसी है आपका four forty three into fifteen, ठीक है। अब फ्रेंड बात करें इस बार का कटअप कितना जाने का chance है, जहाँ तक मेरे कैलकुलेशन के अनुसार फ्रेंड मैं हो सकता हूँ थोड़ा आगे पीछे हो, लेकिन फिर भी पूरा इसका जो है कटअप को आप समझ गए होंगे, पिछला कटअप देख के आप समझ गए होंगे कि इस बार का कितना लगभग जाने का चांसेस है। तो देखिए फ्रेंड पिछले बार का जो यूआर का कटअप गया था वो आपका 67.52 गया था। तो इस बार फ्रेंड ये जो है 60, मैं बता रहा हूँ 65 से मैं ये 70 तक का लेता हूँ, क्योंकि इस बार जो है वैकेंसी टेबल कम है, वैकेंसी यहाँ से पोस्ट कम है, तो थोड़ा कटअप जो है वो हाई रह सकता है। तो यूआर का फिफ्टी से सेवेंटी के बीच में रह सकता है, ये एकदम एक्सपेक्टेड कटअप मैं बता रहा हूँ, हो सकता है थोड़ा आगे पीछे हो। और ओबीसी का कितना रह सकता है फ्रेंड, तो ओबीसी का देखिए 55 से 60 के बीच में ओबीसी का रह सकता है। एससी का आपका इसमें रह सकता है 50 से आपका 55 रह सकता है, ठीक है। वहीं बात करेंगे एसटी का, तो एसटी का फ्रेंड यहाँ पे जो है 45 से लेके 50 तक यहाँ पे कटअप जो है वो रह सकता है। अब बात करें पिछला कटअप कितना था, एक बार आपको बता देते हैं, आपने स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, उसको देख लीजिएगा, ठीक है। पिछले बार इसमें था 67.52 था ओबीसी का आपका था 56.26, एसटी का, एससी का आपका था 54.31 और एसटी का इसमें पिछला कटअप था आपका 45.9, ठीक है। तो उसी के आसपास ये कटअप को बनाया गया है। तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या पिछला थोड़ा सा बैक करके देख लीजिएगा कि कितना जो है पिछला कटअप था, ठीक है। जिससे आपको एक अंदाज़ा हो जाएगा। तो फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही। आपको आई होप आपको वीडियो पसंद है। फ्रेंड वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। फ्रेंड चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।